हेलो, हाय, आदाब, नमस्कार सम्मानित साथियों, welcome to YouTube channel TET point Mohammad Yusuf Ali के संग। जैसा कि सर्वविदित है कि मानव संपदा पोर्टल पर हम एक सीरीज लेकर आ रहे हैं जिसकी आज ये सेकंड वीडियो है। परफॉर्मेंस इंडिकेटर फॉर्म कैसे भरें, लाइव हम आपको दिखाएंगे। परफॉर्मेंस इंडिकेटर क्या होता है, इससे शिक्षकों के वेतन पर क्या प्रभाव पड़ेगा, क्या दुष्प्रभाव पड़ेगा, इसी के विषय में आज हम डिस्कशन करने जा रहे हैं। अपेक्षा करता हूं कि आपको यह वीडियो पसंद आएगी। पसंद आने पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नोटिफिकेशन आपको सर्वप्रथम प्राप्त हो सके। और हाँ, शेयर भी करें। शेयर करने से ज्ञान घटता नहीं, ज्ञान बढ़ता है। और हाँ, यदि आप हमारे चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर व्हाट्सएप ग्रुप के लिंक के माध्यम से जुड़ सकते हैं। तो चलते हैं आज के वीडियो के मुख्य बिंदु की तरफ। परफॉर्मेंस इंडिकेटर इसे शॉर्ट में PI भी कह सकते हैं। PI क्या है? यह पूरे वर्ष आपने क्या परफॉर्मेंस दिया है, क्या प्रदर्शन किया है, इसी के आधार पर आपकी सैलरी में इंक्रीमेंट लगेगा अथवा नहीं लगेगा। परफॉर्मेंस इंडिकेटर की गुप्त आख्या अथवा ACR पर डिपेंड करेगी। ACR से संबंधित वीडियो में हम पहले ही बना चुके हैं, जो हम आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक डाल देंगे, आप वहां से इसकी विस्तृत जानकारी ले सकते हैं। PI में सेल्फ असेसमेंट होता है, जिससे स्वयं को आंकते हुए निर्धारित बिंदुओं के आधार पर नंबर देने होते हैं। उसके पश्चात उनको सबमिट करना होता है। आपके द्वारा सबमिट बिंदुओं को BO sir आपके विद्यालय में आकर निरीक्षण करते हैं। उसके पश्चात गुप्त आख्या बनाकर वे BSA महोदय सर को सेंड करते हैं और उस पर कार्रवाई की जाती है।
तो चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। सर्वप्रथम इसके लिए हमें क्रोम ब्राउज़र में जाना होगा और ये हमारा सर्च बार है। इस सर्च बार में हमें EHRMS लिखना होगा। इसे हम टच करेंगे। टच करने पर कीपैड सामने आ जाएगी और इसमें हम लिखेंगे EHRMS, EHRMS और ये ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ चमक रहा होगा मानव संपदा आदेश, जो सर्वप्रथम पहला ऑप्शन है, इसी को हम यहाँ से टच करेंगे, क्लिक करेंगे और क्लिक करने के पश्चात आप देख रहे होंगे कि यहाँ पर EHRMS login दिख रहा होगा। आप इसको यहाँ से क्लिक करेंगे और क्लिक करने के पश्चात आप यहाँ पर यूज़र लॉगिन पेज पर आ जाएंगे और सबसे पहले आपको यहाँ यूज़र डिपार्टमेंट चमक रहा होगा, आप इसको क्लिक करेंगे। क्लिक करने के पश्चात यहाँ आपको बेसिक एजुकेशन को सेलेक्ट करेंगे और इसके पश्चात आप यूज़र आईडी, जो भी आपका यूज़र आईडी है वो यहाँ पर आप उसको फिलअप करेंगे। मान लीजिए 42 46 48 है तो इसको यहाँ पर फिलअप करेंगे। 45 46 48 जो भी आपका यहाँ पर यूज़र आईडी है उसको आप फिलअप करेंगे। उसके पश्चात आप यहाँ पर पासवर्ड भरेंगे, जो भी आपका MRP123 जो भी आपका यहाँ पर पासवर्ड है उसको आप यहाँ पर फिलअप करेंगे। और उसके पश्चात यहाँ हम पासवर्ड भर चुके हैं। अब भरेंगे हम captcha test, small q small w small r capital A small a और कैपिटल डब्लू। और यहाँ आपको चमक रहा होगा लॉगिन हरे हरे कलर का, तो आप इसे टच करेंगे और नेक्स्ट पेज पर पहुँच जाएंगे।
यहाँ आपको चमक रहा होगा जनरल, और जनरल के नीचे मिलेगा आपको ट्रांसफ़र मॉड्यूल लिखा मिलेगा। इसी को आपको यहाँ टच करना है।
इस प्रकार से नया पेज खुलकर आता है तो हम इसको थोड़ा जूम करके देख लेते हैं।
Employee performance indicator filling for AR 2020-21 और नीचे है फिर PI self assessment. इसके अंतर्गत सहायक अध्यापक हो अथवा प्रधानाध्यापक, 9 क्वेश्चन आपको दिखाई देंगे। सिर्फ एक क्वेश्चन में यहाँ डिफरेंस दिखाई देगा। प्रथम क्वेश्चन में ऑपरेशन कायाकल्प के अंतर्गत विद्यालय में अवस्थापना सुविधाओं की स्थापना, इसके स्थान पर सहायक अध्यापक के लिए क्वेश्चन लिखा मिलेगा आपको, आउट ऑफ स्कूल बच्चों का सर्वेक्षण एवं नामांकन। जो आपने आउट ऑफ स्कूल बच्चों का सर्वेक्षण किया है और जो बच्चे निकल के आए हैं आपने उनका नामांकन किया है अथवा नहीं किया है। अगर आपने नामांकन किया है तो आपको 10 नंबर मिल जाएंगे, अगर नहीं किया है तो नहीं। तो अब चलते हैं, ये POINT आपको क्लियर होगा। ऑपरेशन कायाकल्प के अंतर्गत आप सभी जानते हैं कि कायाकल्प बड़े जोर शोर से चल रहा है, तो इसके अंतर्गत ये प्रधान अध्यापक के लिए ही POINT है। ऑपरेशन कायाकल्प के अंतर्गत ये आई का बटन आप यहाँ देख रहे होंगे, आई है का बटन है, इसको आप यहाँ से प्रेस करेंगे और प्रेस करने पर आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे संतृप्तिकरण होने पर 10 अंक, 10 अंक कब मिलेंगे? जब 14 पैरामीटर संतृप्त होने पर हो जाएंगे आपके तो 10 अंक मिलेंगे अथवा हेडमास्टर को 0 मिलेंगे। तो आप अगर ये संतृप्तिकरण नहीं हुआ है, पैरामीटर 14 POINT नहीं हुए हैं, तो आप इनको पूरा कर लीजिए। तो अगर आपके पूर्ण हैं तो यहाँ आप 10 नंबर देंगे। सेकंड क्वेश्चन पर चलते हैं हम। सेकंड क्वेश्चन है हमारा, आख्या वर्ष 2020-21 में विद्यालय में औसत छात्र उपस्थिति। Rate yourself under 10 marks, ये 10 मार्क्स का है, तो हम यहाँ भी आई का बटन को प्रेस करते हैं और यहाँ लिखा मिलता है आपको, मिलेगा 60% से 80% तक 5 अंक और 80% से अधिक 10 अंक। लेकिन सत्र 2020-21 हेतु लागू नहीं है, क्योंकि ये सत्र में कुछ हुआ ही नहीं है, तो बच्चों की जब उपस्थिति हुई ही नहीं है तो इसलिए ये सरकार ने इसको नहीं माना है। तो इस कॉलम को हम ऐसे ही छोड़ देंगे और प्रश्न नंबर 3 की तरफ आगे बढ़ते हैं। प्रश्न नंबर 3 है हमारा, प्रधानाध्यापक की औसत उपस्थिति का प्रतिशत। तो rate yourself under 10 marks, तो हम इसको भी आई के बटन को प्रेस करते हैं और देखते हैं क्या लिखा आता है।
60% से 80% तक 5 अंक और 80% से अधिक होने पर आपको 10 अंक मिलेंगे। लेकिन सत्र 2020-21 हेतु यह लागू नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि टैबलेट की उपलब्धता के क्रम में अग्रिम सत्रों में लागू किया जाएगा। क्योंकि टैबलेट नहीं है, टैबलेट की उपलब्धता नहीं है, इसलिए इस सत्र में इस कॉलम को भी छोड़ दिया गया है। इसको भी हम कोई नंबर नहीं देंगे, तो क्वेश्चन नंबर 2 और 3 में कोई भी मार्किंग नहीं करेंगे। अब चलते हैं प्रश्न नंबर 4 की तरफ, और प्रश्न नंबर 4 है हमारा <clears throat> learning outcome की अंतिम परीक्षा में सहायक अध्यापक अध्यापिका द्वारा पढ़ाए गए विषय का ग्रेड। तो यहाँ आप इसको टच करेंगे आई को और इसको देखते हैं। ए ग्रेड होने पर 20 अंक मिलेंगे और ए ग्रेड प्राप्त होने पर 16 और बी ग्रेड होने पर 12, सी ग्रेड मिलने पर 8 और डी ग्रेड मिलने पर 4 अंक मिलेंगे। यदि कक्षा के 75% या उससे अधिक छात्र ए प्लस अथवा ए कैटेगरी में आते हैं तो 20 अंक अथवा 0 मिलेंगे। तो 75% चाहे ए प्लस हो चाहे बी ए हो, अगर आपके 75% छात्र इस प्रकार की कैटेगरी को प्राप्त करते हैं तो आप ए प्लस ए कैटेगरी के अंक को चूज कर सकते हैं। मान लीजिए हम ए को चूज करते हैं कि हमारे ए के बच्चे 75% प्राप्त किया है, तो यहाँ पर हम इस कॉलम में 16 नंबर लिख देंगे और आगे बढ़ते हैं हम। ये नंबर जो दिए जाएंगे क्वेश्चन नंबर 4 में, ये हमारे जो सेट 2 की परीक्षा हुई थी उसके आधार पर प्लस इन परीक्षाओं के आधार पर मूल्यांकन किया जाएगा। क्वेश्चन नंबर 5 की तरफ आगे बढ़ते हैं। दीक्षा पोर्टल का प्रयोग। तो दीक्षा पोर्टल का प्रयोग आप कर ही रहे हैं। आपने निष्ठा का 18 मॉड्यूल्स आपने सभी ने पूर्ण कर लिए हैं, तो उसके निष्ठा के प्लस जो आप बच्चों को पढ़ा रहे हैं उसमें आप दीक्षा पोर्टल का उपयोग नहीं कर रहे हैं तो करना शुरू कर दीजिए, क्योंकि इसमें मार्किंग आपकी चेकिंग की जाएगी कि आप पढ़ा रहे हैं या नहीं पढ़ा रहे हैं। तो अगर आप निष्ठा के मॉड्यूल्स तो 18 आप कर ही चुके हैं, <clears throat> plus बच्चों को भी दीक्षा पोर्टल का इस्तेमाल करने दीजिए, उन पर इनको समझाइए बच्चों को, तो इस पर आपको 10 अंक यहाँ पर मिल जाएंगे। देखते हैं क्या था लिखा हुआ। छात्रोपयोगी डिजिटल शिक्षण सामग्री का शिक्षण में नियमित प्रयोग करने पर 10 अंक और संदर्भ तंत्रांक इतना इतना। तो ये 12 नवंबर 2020 से <clears throat> तो ये 2020 दिनांक 12 नवंबर से चालू माना गया है। तो इसमें आप 20 10 अंक भर देंगे, क्योंकि आपने निष्ठा के किए हैं और वैसे भी पढ़ा ही रहे हैं बच्चों को। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर 7। प्रश्न नंबर 7 में है आपका SMC की नियमित बैठकों में प्रतिभाग, ये भी 10 मार्किंग का है, 10 नंबर का है। तो इसमें है आई के बटन को हम प्रेस करते हैं तो इसमें आता है प्रति माह बैठक करने पर 10 अंक वास्तविक आंकड़ों के आधार पर। तो जो SMC की प्रति माह बैठक होती है वहाँ आपके भी साइन होने चाहिए, आपके स्टाफ के भी साइन होने चाहिए। अगर आपके छूटे हुए हैं तो आप वहाँ साइन कर दीजिए, क्योंकि BO sir वहाँ वास्तविक रूप से देखेंगे और मार्किंग करेंगे। तो यहाँ आप 10 नंबर को के लिए इस कॉलम में भरेंगे और आगे बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर 8, छात्रों द्वारा पुस्तकालय का प्रयोग। तो ये छात्र, इसको हम आई के बटन को देखते हैं, नियमित प्रयोग होने पर 10 अंक वास्तविक आंकड़ों के आधार पर। तो यहाँ भी वही चीज़ आएगी कि यहाँ भी जो एक पुस्तकालय का एक रजिस्टर होता है कि हम बच्चों को पुस्तक दी और जब उसने बच्चे ने हमें वापस दी तो उसका एक साइन कराते हैं और पुस्तक का नाम भी लिखना होगा, तो वहाँ वो रजिस्टर भी हमारा पूर्ण होना चाहिए। अगर पूर्ण है तो यहाँ हमें 10 अंक देने से कोई नहीं रोक पाएगा, इसलिए हम यहाँ 10 अंक दे देते हैं। और लास्ट क्वेश्चन है हमारा, मॉड्यूल्स, आधारशिला, ध्यानाकर्षण, शिक्षण संग्रह के प्रयोग की स्थिति। आई के बटन को प्रेस करते हैं और पाते हैं कक्षा शिक्षण में नियमित प्रयोग होने पर 10 अंक वास्तविक अंगीकरण के आधार पर। तो इसके 2 POINT हो सकते हैं। एक तो ये कि आप इन तीनों मॉड्यूल्स के बारे में कितनी जानकारी है क्वेश्चन कर सकते हैं अधिकारी, और दूसरा ये जो ये कक्षा तीनों मॉड्यूल्स हैं ये हमारी कक्षा की स्थिति को स्पष्ट करने के लिए कि हम इन्हीं पर आधारित होकर पढ़ाएं, हम इन तकनीकों का उपयोग कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। तो इस प्रकार से जो इसमें आधारशिला में दिया है, कक्षा 1 2 3 का दिया है, और ध्यानाकर्षण में तकनीक दिया है, और शिक्षण संग्रह में जो भी मैटर दिया उसके आधार पर हमें शिक्षण संग्रह शिक्षण कार्य करना होगा। और अगर हम कर रहे हैं, वो पाते हैं, बीओजर पाते हैं कि हाँ इनका उपयोग सही तरह से कर रहे हैं, तो हम वो हमें 10 अंक दे देंगे, लेकिन उससे पहले हमें 10 अंक स्वयं आकलन करके देना होगा। आगे चलते हैं। इस तरह से सिर्फ 2 कॉलम हमारे छूटते हैं, इसको भी भर लेते हैं। इस तरह से हमारे 2 कॉलम छूटते हैं, क्वेश्चन नंबर 2 और क्वेश्चन नंबर 3, बाकी सभी हमें पूर्ण कर लिए हैं हमने। तो इस तरह से ओवरऑल रेटिंग 76% बैठती है। और यहाँ आप कोई भी कमेंट कर सकते हैं, जो क्वेश्चन नंबर 2 या 3 या किसी भी जो आप अच्छा समझते हैं यहाँ कमेंट कर सकते हैं। और सेव एज ड्राफ्ट को यहाँ इसको यहाँ पर इसको क्लिक कर सकते हैं। और क्लिक करने के पश्चात नीचे आएंगे, नीचे आपके खंड शिक्षा अधिकारी का नाम लिखा होगा, जैसे हमारे खंड शिक्षा अधिकारी का नाम है तौसीफ अहमद सर। और नीचे आप इनका इतना करने पर सबमिट टू रिपोर्टिंग कर देंगे। और अगर आप व्यू करना चाहें, इसको देखना चाहें, अपनी रिपोर्ट को देखना चाहें, तो आप ऊपर परफॉर्मेंस मॉड्यूल्स पर करके वापस हो सकते हैं। और जैसे हमने स्टार्ट पर हुए थे वहीं चेक कर सकते हैं कि हमारा डाटा सही है या गलत है। अगर आपको वीडियो पसंद आ रही हो तो लाइक करें, शेयर करें।